मैं तुम्हारी माँ हूँ और मुझे देख के अनदेखा ना करे। मेरी ये कहानी ज़रूर सुनो, संकट खुद काटूँगी। जय माँ काली दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को एक ऐसी कहानी बताने जा रही हूँ जो सौ परसेंट रियल कहानी है और वो मेरे साथ हुई भी है, जो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहती हूँ। सभी महाकाली भक्तों को बताना चाहती हूँ कि माँ आखिर में माता काली जो है वो कितनी शक्तिशाली है और वो अपने भक्तों के लिए क्या करती हैं, क्या नहीं करती। तो चलिए दोस्तों, बताने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ऑल पे सेट कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके सभी महाकाली भक्तों को शेयर कीजिएगा। और जो भगत नहीं हो, किसी भी देवी देवता को पूजते हो, उनको भी शेयर ज़रूर कीजिएगा। और कमेंट में जय माँ काली हर हर महादेव तो भूलना मत, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे, मैं आपको ये कहानी जो बता रही हूँ ये मेरी कहानी है और जो मेरे साथ के दोस्त हैं उनकी कहानी है, जो मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो दोस्तों, एक दिन क्या हुआ कि एक बंदा दूसरे व्यक्ति पे, जो कि दूसरा व्यक्ति जो मेरा दोस्त है वो भगत है, ठीक है, उसके ऊपर एक बंदा दुश्मनाई में इतनी चीज़ें इतनी चीज़ें छोड़ रहा है कि वो बार बार परेशान हो गया उस व्यक्ति से। तो जो मेरा दोस्त है उसके पास एक बार माता काली को किसी ने शमशान से क्रिया कर कर चलाया था। जब माता काली वहाँ से चलकर मेरे दोस्त के घर आई थी तो उसका जो शिष्य था, जो मेरे दोस्त का शिष्य था, उस शिष्य के ऊपर चलवाया था और उसी गुरु के ऊपर चलवाया था। जो मेरे दोस्त है, जो गुरु मतलब मेरे दोस्त का जो शिष्य है, उसके ऊपर उसने माता काली को चलवाया था तांत्रिक क्रिया करवा कर, भेंट पूजाएं सब कुछ देकर, ठीक है। अब भैया माता काली आ गई चल के उसके पास, जो मेरा दोस्त है, तो उसके पास आके माता काली अपने सैंद रूप में आकर खड़ी हो गई। कहाँ से आई? जो दोस्तों अपना टेरिस होता है ना, टेरिस जो हमारी जैसे छत होती, छत के बीच में से निकल कर आई माता काली। ये मैं आपको रियल कहानी बता रही हूँ, इसे आप झूठ मत समझना। मैं माता काली की कसम खाकर ये कहानी आप लोगों को बता रही हूँ, इसे ध्यान से सुनो पूरी कहानी। तो अब दोस्तों उसके बाद हुआ क्या कि जब माता काली आ गई तो बीच में से निकल के आई, हमारी छत के बीच में से बिल्कुल हमारे घर में निकल के आई। तो जो मेरा दोस्त था वो पूजा कर रहा था, तो आकर खड़ी हो गई। तो उससे माता काली कहती हैं कि मुझे गलत कार्य पे उस बंदे ने चलाकर भेजा है, जो कि तेरे शिष्य को मारने के लिए, ठीक है, तेरे शिष्य को मारने के लिए और तुझे मारने के लिए। अब तू बता कि वो भी जो मेरे दोस्त था वो माता काली का ही भक्त था, है ना। तो अब माता काली ने उनसे कहा कि तू बता कि मैं तुझे मारूं या फिर तेरे शिष्य को मारूं।
तो मेरा जो दोस्त है उसने माता काली के आगे हाथ जोड़े और माँ से माफ़ी मांगी और माँ से बोला कि तू किसी को भी मत मार, ठीक है? जहाँ से तुझे चला के भेजा है, जो भी भेंट पूजा देकर भेजी है, वो मैं तुझे उससे डबल दूँगा। डबल दे के तू वापस वहीं जाएगी जहाँ से तू चल के आई है गलत कार्य पे, ठीक है? तो फिर उसके बाद क्या हुआ दोस्तों कि माता काली ने और उसने जो मेरा दोस्त था उसने बोला कि मैं तुझे पूजूँगा भी और तेरी डबल भेंट भी दूँगा, जो तुझे किसी ने चलाया है गलत कार्य पे तांत्रिक क्रिया कर कर, मैं उसकी डबल भेंट तुझे दूँगा। उसने कितनी भेंट दी है तुझे? सात दिए, ग्यारह दी है, तो मैं उससे डबल दूँगा। ग्यारह की मैं तुझे बाईस दूँगा और सात की मैं तुझे चौदह दूँगा, ठीक है। तो मेरे दोस्तों ने ऐसे कहा तो माता काली शांत हो गई और माता काली ने कहा कि मैं अपने सच्चे भक्तों को कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचाती हूँ, चाहे कोई भी व्यक्ति मुझे अपने भक्तों के पास कितने भी गलत कार्य के लिए भेजे, मैं कभी उसका गलत नहीं करती हूँ। जो व्यक्ति केवल मुझे सच्चाई में पूजता है और मेरे से अच्छे कार्य कराता है, उस व्यक्ति के साथ मैं हमेशा खड़ी रहूँगी और हमेशा उसके सभी संकटों को काटूँगी और जो भी परेशानियाँ, दुख दर्द उसके ऊपर आएगा, उससे पहले ही मैं उसको दूर कर दूँगी। मैं अपने सच्चे भक्तों को कभी निराश नहीं कर सकती और जो लोग मुझे गलत कार्य पे चलाते हैं उनका ही मैं गलत करती हूँ। माता काली इतना बोलकर वहाँ से चली गई। तो दोस्तों उसके बाद जो मेरा दोस्त था उनने डबल भेंट दी, जो कि वहाँ तक माता काली को पहुँचाया जहाँ से चलकर आई थी। और दोस्तों माता काली ने अपने सच्चे भक्त की, मतलब अपने सच्चे भगत को चुना। कैसे चुना कि उसको तो बचा लिया उनने, जो मेरा दोस्त था और उसका शिष्य था, ठीक है, उसको बचा लिया। अब जिस व्यक्ति ने करके भेजा था, करवाया था, तांत्रिक क्रिया करवाई थी, उस व्यक्ति को माता काली ने इस दुनिया से ही नष्ट कर दिया। और खबर उसके पास आ चुकी थी, क्योंकि उसको मेरे दोस्त को बताने वाले बहुत थे, जो कि देवी देवता भी बताते थे और सभी लोग उनको बता देते थे। तो इसीलिए मैं आप लोगों को कहती हूँ कि सच्चाई में रहो। सच्चाई में अगर आप किसी भी देवी देवता को पूजोगे तो आपको मारने वाला कोई भी कितने से बड़ा भगत भी क्यों ना खड़ा हो जाए, आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। ये मैं गारंटी दे रही हूँ इस बात की, सच्चाई में पूजोगे तो। अगर आप भी गलत कार्य में पूजोगे तो माता काली ऐसे लोगों का साथ कभी नहीं देती, कभी भी नहीं देती है और उल्टा और कर देती है। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को ये कहानी जो सुनाई है ये सौ परसेंट रियल है और मेरे साथ मेरे गुरु की और मेरे जो दोस्त थे उन सभी के साथ ये जो बात हुई थी, ये जो दुर्घटना हुई थी, ये मैंने आप सभी को बता दी है। तो आप लोग भी ध्यान रखें सही से। तो चलिए दोस्तों, अब हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। मैं विनती करूँगी माता काली आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें, खुश रहें आप, खुश रहे आपका परिवार। जय माता की।